Hello guys, welcome to my channel GT lectures. तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम देखेंगे गौस की प्रमेय से कुलाम के नियम का निगमन जो है हम किस तरीके से करेंगे। तो ये जो है मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक है जो पेपर में पूछा जाता है, तो इसको आपने जो है इसका डेरिवेशन जो है अच्छे से जो है क्लियर करना है, ठीक है। तो आज की वीडियो में मैं आपको वही बताऊँगी, तो ध्यान से वीडियो में एंड तक बने रहना। तो देखो, सबसे पहले हम क्या मान लेते हैं, जब आपने देखा कि गौस के प्रमेय, गौस के प्रमेय के लिए हमें क्या चाहिए, बंद पृष्ठ चाहिए। तो बंद पृष्ठ मानने के लिए हमने क्या करा कि माना एक हमारे पास बिंदु है ओ, इस पर हमारे पास क्या करेंगे, कोई हम आवेश रख लेंगे, ठीक है। इससे आर मीटर की दूरी पर जो है हम एक गोली पृष्ठ खींचते हैं, यानी गोली पृष्ठ क्या करते हैं, कल्पना करते हैं। इस तरीके से हमारे पास हो जाएगा कि आर त्रिज्या है इसकी और यहाँ पर से जो है कोई भी आवेश मान लेते हैं, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे इसके लिए कि माना निर्वात अथवा वायु में हमने कोई भी एक आवेश रखा हुआ है, प्लस क्यू आवेश है जो कि ओ बिंदु पर स्थित है। इससे जो है आर दूरी पर जो है, इससे जो है आर त्रिज्या का एक वृत्त खींचते हैं, यानी गोली पृष्ठ खींचते हैं, ठीक है। तो मान लेते हैं इसके जो गोली पृष्ठ है इस पर कोई बिंदु हमारे पास पी है, मान लेते हैं यहाँ पर हमारे पास क्या है, कोई बिंदु पी है, ठीक है, जिसके चारों ओर जो है सूक्ष्म क्षेत्रफल। देखो यहाँ पर से अगर हमारा बिंदु पी है या फिर अब यहाँ मान लेते हैं, यहाँ मान लीजिए, कहीं पर भी मान सकते हैं इसमें, तो हमने मान लिया। और इसके चारों ओर का जो क्षेत्रफल है तो वो क्या है, डी ए, क्योंकि हमारे पास अगर हम सूक्ष्म क्षेत्रफल लेते हैं तो वो क्या हो जाता है, डी ए, और फिर हम जो है इसका समाकलन कर देंगे तो हमारे पास किसमें बदल जाता है, ए में, यानी क्षेत्रफल जो भी हमारे पास हो जाएगा, यानी जिस भी आकार का वो होगा उसका हम जो है फिर इंटीग्रेशन करके फॉर्मूला लगा देंगे, ठीक है। तो सब तो देखो हम इसको किस तरीके से लिख लेंगे कि गौस के प्रमेय से कुलाम के नियम का निगमन के लिए हम जो डेरिवेशन सॉल्व करना है तो उसके लिए जो हमने चित्र बनाया है उसको जो है थोड़ी थ्योरी में लिखना पड़ेगा। तो हम लिख लेंगे, माना वायु अथवा निर्वात में ओ बिंदु पर जो है क्यू आवेश रखा गया है, यानी प्लस क्यू आवेश रखा गया है, और इससे आर दूरी पर जो है, या आप ऐसा लिख सकते हैं कि आर दूरी को, आर दूरी पर जो एक बिंदु पी है जहाँ पर से हमने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करेंगे। तो इसके लिए हम जो है ओ को केंद्र मानकर जो है गोली पृष्ठ की क्या करते हैं, कल्पना करते हैं। ये लाइन आप ऊपर नीचे करके लिख सकते हैं, यहाँ पे मैंने आपको जिस तरीके से लिखना है उस तरीके से लिखवा दिया, ठीक है। तो यहाँ पर से विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी हो जाएगी, ई है। अतः तो हम क्या लिखेंगे, अतः इसके मध्य कोण जीरो होगा, ठीक है, जीरो डिग्री होगा, क्योंकि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता और जो हमारे पास क्या हो जाएगा, सूक्ष्म क्षेत्रफल डी ए जो एक ही दिशा में हो जाएंगे, तो यहाँ पर से क्या हो जाएगा, हमारे पास जो बनाया गया कोण हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास जीरो आ गया। फिर देखो इसका हम सॉल्व कैसे करेंगे, तो हमें पता है अतः डी ए से होकर जाने वाला, होकर जाने वाला सूक्ष्म विद्युत फ्लक्स, ठीक है, सूक्ष्म विद्युत फ्लक्स अगर हम निकालेंगे तो हमने पढ़, पढ़ हमें हमने पढ़ा है पहले कि सूक्ष्म विद्युत फ्लक्स का जो हमारे पास फॉर्मूला हो जाता है वो क्या हो जाता है? पहले हम लिख लेते हैं, अगर हमने कुल निकालते हैं तो हम क्या लिख आ जाता है phi E is equal to क्या आता है ई ए। तो अगर हम सूक्ष्म क्षेत्रफल निकालेंगे तो क्या आ जाएगा D D phi E is equal to फिर आ जाएगा ई डी ए, ठीक है। तो हमें पता है ई डी ए को हम क्या लिख सकते हैं, E D A cos theta. अगर हम इसको ओपन करते हैं तो हमारे से क्या आ जाएगा E D A cos theta. तो देखो क्या आ जाएगा D phi E is equal to E D A cos theta. और मैंने आपको बताया बनाया गया कोण कितना हो जाएगा ज़ीरो, अतः थीटा बराबर कितना हो जाएगा ज़ीरो, ऐसे लिख लेंगे, अतः थीटा बराबर कितना हो जाएगा ज़ीरो। तो हमें पता है कि कॉस ज़ीरो की वैल्यू कितनी हो जाती है वन, तो यहाँ पर से क्या आ जाएगा ई डी ए, ठीक है। तो ये हमारे पास आ जाएगा। अब हम क्या निकाल देंगे कुल विद्युत फ्लक्स, अतः कुल विद्युत फ्लक्स, ठीक है। तो कुल विद्युत फ्लक्स से जब हम निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, इसका हम कर देंगे इंटीग्रेशन या यानी समाकलन। तो देखो समाकलन किस तरीके से होता है मैंने आपको पहले भी बता रखा है, जो इससे पहले वाले पार्ट था इस चैप्टर का। तो देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये आ जाएगा तो इसके बाहर इस तरीके से बंद समाकलन का साइन लगा देंगे और क्या आ जाएगा डी फाई ई, और यहाँ पर से भी लगा देंगे बंद समाकलन और ई डी ए, ठीक है। ये सदिश राशि है तो इनके ऊपर इस तरीके से लगा देंगे। फिर देखो क्या हो जाएगा, और जब हम इसका समाकलन ओपन करेंगे तो D phi E integration of D phi E is equal to कितने बदल जाएगा, phi E is equal to, फिर ई का क्या करेंगे, ई रहने क्योंकि ये जो है कांस्टेंट वैल्यू ये सभी किसी भी बिंदु पर आप निकालेंगे तो एक ही जैसा रहेगा। तो डी ए का जो है हम क्या कर लेंगे, समाकलन कर लेंगे। तो यहाँ से आ जाएगा डी ए, तो देखो क्या आ जाएगा phi E is equal to E. अब देखो यहाँ पर से इंटीग्रेशन ऑफ डी ए का करा तो कितना आ जाएगा ए, ठीक है। तो इस तरीके से हमने लिख लिया ई ए, ठीक है। और अब हमें पता है क्या, जो हमारे पास ये देखो ये जो हमारे पास था क्या था गोलीय पृष्ठ, तो गोलीय पृष्ठ का संपूर्ण विद्युत क्षेत्रफल हमें पता है कि यानी सॉरी गोलीय पृष्ठ का संपूर्ण क्षेत्रफल जो जाएगा वो क्या जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. गोले का क्षेत्रफल क्या होता है फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो यहाँ से ए इज इक्वल टू कितना आ जाएगा हमारे पास फोर पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पे वैल्यू रख देंगे, देखो phi E is equal to यहाँ पर से ई को ऐसे ही रहने देते हैं और ए की जगह में कितना आ जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। और देखो हमने पढ़ा हुआ है कि जैसे हम लिख लेते हैं फाई ई, तो phi E is equal to हमने गॉस की प्रमेय से क्या लिखा हुआ है, phi E is equal to Q upon epsilon naught, ठीक है। तो फाई ई की जगह में हम यहाँ पर लिख लेंगे, क्या पढ़ा है हमने गॉस की प्रमेय से क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो यहाँ पे वैल्यू रख देंगे Q upon epsilon naught is equal to E, यहाँ पर से कितना आ जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया। अब देखो जब हमें ये वैल्यू पता है, ये वैल्यू पता है, ठीक है। अब देखो हमारे पास क्या क्या हो जाएगा, यहाँ पर देख लेते हैं वैल्यू, हमारे पास phi E is equal to E और ए बचा था, ठीक है। तो अब देखो हमारे पास ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। और जो ई था, ई हमें पता है कितना हो जाता है, तो ई की जगह में हम वैल्यू रख लेंगे।
देखो तो हमने क्या करा, phi is equal to E और four pi R square, equation number first, और फाई इज इक्वल टू हमें पता है गौस के प्रमेय से क्या आता है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, तो इक्वेशन नंबर सेकंड ये हो जाएगा, ठीक है। अब हम इक्वेशन अगर फर्स्ट और सेकंड को सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखो फाई ई से फाई ई कैंसिल जाएगा तो क्या बचेगा, E four pi R square is equal to Q upon epsilon naught. तो इसको हम नेक्स्ट पेज में समझते हैं, देखो किस तरीके से सॉल्व करेंगे। तो देखो क्या बचा था हमारे पास, phi E is equal to हमारे पास था E four pi R square, एक तो हमारे पास ये थी इक्वेशन, और हमें पता था गौस की प्रमेय से क्या हो जाता है, phi E is equal to Q upon epsilon naught, ठीक है, इक्वेशन नंबर सेकंड। तो अब हम क्या लिख लेंगे, समीकरण एक व दो से या दो की तुलना करने पर, तुलना करने पर, ठीक है। तो हमने इन दोनों की तुलना कर दी तो देखो क्या हो जाएगा, फाई ई से फाई ई ये दोनों तो एक एक बराबर हैं, तो हमने इसके जो है राइट हैंड साइड जो है इक्वल कर लेंगे, यानी दायां पक्ष जो है दोनों के एक बराबर हो जाएँगे। तो क्या हो जाएगा, E four pi R square is equal to Q upon epsilon naught, ये आ जाएगा। फिर देखो क्या हो जाएगा, ई इज इक्वल टू, इसको इसके अपॉन में भेज देते हैं, one upon four pi R square Q upon epsilon naught, ये हो जाएगा। तो देखो सही उसमें अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाता है, E is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square, ठीक है। तो ये हमारे पास हो जाएगा, ठीक है। इतना तो आई होप कि आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो रहा होगा। तो इतना हमने जब करा, फिर हम क्या मानेंगे, इससे कुछ दूरी पर एक बिंदु क्या है, कोई भी मान लेंगे क्यू वन क्यू टू इस तरीके से, और बाकी हम उसमें जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालेंगे, या फिर हम हमें अभी निकालना है कुलाम का नियम, तो फिर हम कुलाम का नियम निकालेंगे, ठीक है। और कभी भी अगर हमें कोई भी दो बिंदु दिए होते हैं तो वहाँ पर से हमारे पास क्या निकलता है, कुलाम का नियम निकलता है। तो हम अगर दो बिंदु के लिए निकालेंगे तो सिर्फ कुलाम का नियम निकलेगा। तो हम क्या मान लेते हैं, अब हमें एक और बिंदु चाहिए होगा, ठीक है। तो हम क्या मान लेते हैं, यदि क्यू आवेश, यानी जो हमने पीछे आवेश माना था जहाँ पर क्यू आवेश था, क्यू आवेश से आर दूरी पर धनावेश, कुछ भी लिख सकते हैं आप, तो मैं यहाँ पर से क्या मान लेती हूँ, क्यू नॉट स्थित है, ठीक है। जैसे अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप यहाँ पर से देख सकते होंगे कि ओ है, तो इस तरह इससे हम मान लेते हैं कि क्यू से आर दूरी पर यहाँ पे मान लेते हैं, आप कहीं पर भी मान सकते हैं, यहाँ पर या फिर कुछ दूरी पर, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो आपने यहाँ पर से कहीं पर भी एक मान लिया कि आवेश है, ठीक है। तो फिर देखिए क्या हो जाएगा, यहाँ से धनावेश स्थित है, तो हम क्या मानेंगे, अतः लगने वाला प्रतिकर्षण बल, क्यों, क्योंकि दो धनावेश हैं तो उसमें क्या लगेगा, हमेशा प्रतिकर्षण बल लगेगा, और अगर एक धनावेश और एक ऋणावेश है तो उसमें आकर्षण बल लगेगा। इस तरीके से आप लोगों को पता होगा, ठीक है। तो हम पता है देखो लगने वाला विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, तो हमने ये निकाल लिया प्रतिकर्षण बल। तो बल निकालने के हमारे पास फॉर्मूला क्या हो जाता है, F is equal to one upon four pi epsilon naught Q upon R square. ये तो हमने नीचे निकाल लिया विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, लेकिन अब हमें चाहिए बल। तो बल हमारे पास कौन सा फॉर्मूला हो जाएगा, हमने देखा था विद्युत क्षेत्र की परिभाषा से, विद्युत क्षेत्र की परिभाषा से हमारे पास कौन सा फॉर्मूला निकला था, तो हमने जब विद्युत क्षेत्र की परिभाषा निकाली थी तो इससे निकाला था ई जो उसमें हमारे पास विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो जाएगी, वो उस पर जो है कुल बल लगेगा और उसमें जो है उसके उसके जो उसमें आवेश होगा, उसके क्या हो जाएगा, एक वन अपॉन गुना हो जाएगा, ठीक है? तो हमें इस तरीके से निकाली थी विद्युत क्षेत्र की परिभाषा से। तो अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पर से अप्लाई कर देंगे। देखो क्या हो जाएगा, अगर हम एफ़ इज इक्वल टू निकालेंगे तो एफ़ इज इक्वल टू क्या हो जाएगा ई क्यू नॉट ठीक है? तो ये आ जाएगा। और ई की वैल्यू हमें यहाँ पर से पता है क्या है, हम इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर थर्ड, क्योंकि हमने इक्वेशन फ़र्स्ट और सेकंड ऊपर मान लिया, ठीक है? तो यहाँ पर वैल्यू रख देंगे, F is equal to E की वैल्यू आ जाएगी one upon four pi epsilon naught Q upon R square, ठीक है? और यहाँ पर से क्या बचा, इंटू क्यू नॉट. या फिर हम इसको इस तरीके से अच्छे से सेट करके लिख लेंगे कि one upon four pi epsilon naught Q into Q two upon R square, ठीक है? तो अब हमें पता है कि जैसे हमने कुलाम का नियम निकालता तो क्या हो जाता है, F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two upon R square. लेकिन अब यहाँ पर से हमारे पास क्यू और क्यू नॉट है तो इसमें कोई भी कंफ्यूज नहीं होना, लेकिन दो आवेश हैं, भले क्यू वन क्यू टू हो या क्यू क्यू नॉट हो या फिर क्यू क्यू टू हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन दो आवेश आए और उनके मध्य लगने वाला आकर्षण या फिर प्रतिकर्षण बल लग रहा है और उसके जो दूरी के स्क्वायर गुना होता है तो वो हमारे पास क्या कहलाता है, कुलाम का नियम। तो ये हमारे पास निकल जाएगा क्या, कुलाम का नियम। तो यही हमने प्रूफ करना था। आई होप कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा। काफ़ी शॉर्ट वीडियो है, आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। तो।